पूरे देश में इस समय कोरोना वाइरस के खिलाब बड़ी जंग चल रही है। देश में कोरोना वाइरस के मामले दिन बदिन आगे बढ़ते जा रही है। कोरोना के मामलों के बीच आजकर आप सामको अपने टीवी स्कीन पर एक चैरे को हर रोज देख रहे होंगे। पिछले करीब एक महां से ये वक्ति आपके स्कीन पर देश में कुरोना के मामलों के बारे में जानकारी दे रही है ये वक्ति है आईए सबसर लव अगरवाल चुस्वास्त है और परिवार कन्याड मंत्राले में जोइंट सेकेटरी है सामब चार बजे लव कोरोना बाइरस के ताजा हालतों के बारे में मीडिया और देश को जानकारी देते है 48 साल के लव अगरवाल हमेशा ही COVID-19 पर मीडिया के हर सवाल का पूरे आप मिस्वासे जवाब देते है उत्रप्रदेश के साहरनपुर्ग जिले के रहने वाले लव इंडियन इस्ट्यूट ऑफ टेक्मिलोजी दिल्ली से बीटेक की पड़ाई पूरी की थी सन 1993 में में मेकरिकल इंजिनिंग में डिग्री रिने वाली लव अगरवाल ने 1996 में IAS की परिच्छा पास की उसके बाद उनकी पोस्टिंग आंदर केर्डर के तहद होई स्वास्त मंत्राले के अलावा लव ने सिच्छा के छिद्र में भी काम किया है लव आंदर प्रदेश के माद्धिमिक सिच्छा विभाग के डिरेक्टर थे यहां पर उने सिच्छा के साथ स्वास्त के छिद्र में भी काम किया इसके अलावा आदर देश में स्वास्त एवम परवार करना विभाग के कमिशनल भी रह चुके हैं लव पर स्वास्त मंत्राले में Global Health, Mental Health, Technology, Public Policy की जिम्मेदारी है वह लीक से हटकर काम करने वाले योजनाओं को सही तरीके से जन्ता के बिच लाने में यकीन रखते हैं इसी क्वालिटी की बज़े से मोधी सरकार ने उने कई अंतराष्टी आयोजनों में भारत के प्रद निरितु का मौका दिया है लव अग्रवाल ने इस साल जन्मरी में G20 देश के Health Working Group के सम्मेलन में मोधी सरकार की आयस्मान भारत स्कीम पर एक परजेंटेशन तयार किया था वह है G20 देशों के लिए Digital Health Task Force बनाने की भी बकालत कर चुके हैं साल 2016 में केंद में उनकी पोश्ट हुई थी उनका बहतर ट्रेक रिकॉर्ड देखकर केंद सरकार ने उन्हें अपने साथ काम करने का मौका दिया मोधी सरकार ने उन्हें 28 अगस्त 2016 को स्वास्त्र मंत्राले में जोइंट सेकेटरी नियुक्त किया था पांच साल के लिए इस पर नियुक्त लव साल दोर 21 तक इस पत्की जिम्मेदाई निवा सकेंगे उनके जुनियर उन्हें काम के प्रतिसमर्पत रहने वाला ओपसर मानते हैं जिनका भरोसा आज़र करना बहुत ज़यूरी है लव को एक ऐसा अफसर माना जाता है जिनको भरोसा जीते बिना उनसे बात करना भी मुस्किल है लव आजकल 15-16 घंटा रोजाना काम कर रहे हैं उनके एक जुनियर ने बताया कि उए सबसे पहले उपस आते हैं और फिर सबसे आखिर में घर जाते हैं लव बहुती अन्वासन बारे जिन्दगी जीते हैं जिसमें एकसरसाइज और योगा का एक बड़ा योगदान है लव अगरवाल की पेंचान इन्नोवेटिव अफसर की रही है उनके साथ ही उनके बारे में कहते हैं कि वे उनकी योगता और समझ के कायल है जिस तरह से लव चीजों को समालते हैं और जिस दवाब में काम करते हैं उनसे काफी कुछ सीखा जा सकता है सायद यह है उनकी अनुसासित जिन्दगी की बज़े से है तो दोस्तों यह थी लव अगरवाल के बारे में कुछ जानकारी ऐसे होन हार आपसर बारत को हमेशा मिलते रहने चाहिए धन्यवाद